नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.2 का प्रश्न पहला था, इनका मान ज्ञात कीजिए। तो बच्चों, आशा करता हूं आपने हमारा विशिष्ट कोणों के त्रिगुणों त्रिकोणमितीय अनुपातों का जो वीडियो है वह अवश्य देखा होगा। उसके बेसिस पर ही हम इसे हल करेंगे। देखिए two into tan square forty five. बच्चों जब आप टेबल देखते हैं तो देखिए tan forty five, tan forty five की वैल्यू आती है वन। इसका अर्थ यह है टेन फोर्टी फाइव होता है वन के बराबर, तो टेन स्क्वायर फोर्टी फाइव यानी टेन फोर्टी फाइव का स्क्वायर वन का square plus cos square thirty degree. तो बच्चों देखिए हम टेबल फिर से देखेंगे, कॉस थर्टी, कॉस थर्टी इसकी वैल्यू आती है रूट तीन बटा दो, तो कॉस स्क्वायर थर्टी यानी कि रूट तीन बटा दो इसका square minus sine square sixty. तो देखिए बच्चों साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी है रूट तीन बटा दो, तो साइन स्क्वायर सिक्सटी यानी कि रूट तीन बटा दो का होल स्क्वायर। अब हमें इसे हल करना है। देखिए दो, एक का स्क्वायर होगा एक, इसलिए यहां आ जाएगा एक, प्लस रूट तीन का स्क्वायर होगा तीन बटा दो का स्क्वायर होगा चार, माइनस रूट तीन का स्क्वायर होगा तीन बटा दो का स्क्वायर होगा चार। तो बच्चों आप क्या देख रहे हैं, यह तीन बटा चार माइनस तीन बटा चार, तो तीन बटा चार में से तीन बटा चार माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा शून्य, और दो को एक से प्राप्त गुना करने पर हमें प्राप्त होगा दो प्लस और यहां से आएगा शून्य। इसका अर्थ है दो में शून्य प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा दो, यानी कि यही इस प्रश्न का उत्तर है। तो देखिए कितनी सरलता से यह हल हो गया। इस प्रश्नावली में हमें केवल क्या ध्यान रखना है कि जो tan 45 है, cos 30 है, sin 60 है, ये टेबल से देखकर हमने करने हैं। एग्जाम्स में टेबल तो आपके सामने होगा नहीं, इसलिए आपको टेबल का ध्यान रखना है, वह आपको स्वयं बनाना आना चाहिए। तो आप जितना प्रयास टेबल बनाने का करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह बहुत ही सरल प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इसी प्रकार इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो हमारी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर आप अन्य प्रश्नों के वीडियोस देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।